राम राम जी। आज यूपी में एक बड़ी मजेदार खबर आई है। एक महिला को गिरफ्तार किया गया है, नाम है उनका संगीता देवी, शायद कानपुर की घटना है। तो सर संगीता देवी पे उनके पति ने ये आरोप लगाया, और पति भी पुलिस में है, पुलिस का अफसर है या सिपाही, सिपाही है शायद। तो पति देव ने थाने में रपट दर्ज कराई, fir कराई कि साहब मेरी पत्नी मुझे धमका रही है कि 30 लाख रुपया दो, नहीं तो तुम्हारी रंगीन फिल्में Social media पे वायरल कर दूंगी। पत्नी अपने पति को धमका रही है 30 लाख रुपया। तो अब ऐसी रिपोर्ट लेके कोई व्यक्ति, अगर आप थानेदार हैं, आपके थाने में आ जाएगा SHO साहब के, तो आप क्या करेंगे? तो सब थानेदार बहुत चक्का। और आमतौर पर जब ऐसे केसेस होते हैं ना, तो ये जो पुलिस वाले होते हैं बेचारे, इनके ऊपर तो बड़ा प्रेशर रहता है ना कि अपराध कम से कम हो, अपराध कम से कम पंजीकृत हो, कम से कम fir आए थाने में, लॉ एंड ऑर्डर बना रहे, सुख शांति बनी रहे। तो उसका तो एक ही पैमाना है कि साहब कितनी fir दर्ज हुई, कितने मुकदमे दर्ज हुए। तो ऐसे केसेस में साहब क्या होता है कि SHO साहब जो है ना, सबसे पहले CO साहब को से संपर्क कर लेते हैं आमतौर पे कि सर ऐसा ऐसा एक रिपोर्ट आई है, बोलिए क्या करें। और ज्यादातर पुलिस ज्यादातर केसेस में जो है ना आउट मतलब मामला आपस में समझौता हो जाए, सेटल हो जाए, पर्चा मतलब मुकदमा पंजीकृत करने, अभियोग पंजीकृत करने का नौबत ना आए, ये कोशिश करती है। दोनों पार्टीज को पाबंद कर दिया जाए, समझौता करा दिया जाए, आगे से न लड़े झगड़े। पर साहब ये तो बड़ा टिपिकल केस था। खुद सिपाही बोल रहा है कि मेरी पत्नी मुझे ब्लैकमेल कर रही है। तो साहब जांच हुई, तो साहब जांच में बड़ा अजीबोगरीब तथ्य सामने आया कि संगीता देवी की तीसरी शादी है। तो उसने बोला कि अच्छा तुमको पता था ये तुम इसकी तीसरी शादी है तुम्हारी पत्नी की? बोला नहीं सर हमको तो नहीं पता था। बोला कहाँ मिली तुमको तुम्हारी पत्नी ये? जो बड़ी खूबसूरत सी, बड़ी क्यूट सी, बड़ी प्यारी सी महिला है। तो बोला सब कहाँ मिली पत्नी? तो बोला सब फेसबुक पर दोस्ती हुई। अब सब फेसबुक के पे तो हम भी छोटे मोटे मठाधीश माने जाते हैं। हम लोग रोज फेसबुक के किस्से कहानियां देख रहे हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, हाई how, TikTok. तो उसने बोला फेसबुक पे कैसे? बोला साहब फेसबुक पे दोस्ती हुई, फिर दोस्ती जो है प्यार में बदल गई और प्यार में बदल के हमने उससे शादी कर लिया। तो शादी कर लिया, उसके बाद क्या हुआ? बोला साहब उसके बाद अभी कुछ महीने पहले शादी हुई है, तो अब जो है ये ब्लैकमेल कर रही है, कहती है कि मेरी तुम्हारी वीडियो जो है वो वायरल कर दूंगी, नहीं तो 30 लाख रुपया, रकम भी कोई छोटी मोटी नहीं, 30 लाख रुपया। तो जब जांच हुई कि पहले दो शादी कौन थी, तो पहले दो शादी भी ऐसी ऐसी ही निकली। उसमें भी संगीता देवी जो है, संगीता देवी उनका असली नाम है, हाँ संगीता देवी, यस। तो पहली दो शादियों में भी संगीता देवी ने फेसबुक से ही लौंडे फंसा के, और किसको फंसाया था? जो सरकारी सेवा में है। फेसबुक पर जाल बिछाकर लोग बॉयफ्रेंड पटाते हैं, इसने पति पटा लिए, और उनसे भी इसी तरह 20-20 30-30 लाख रुपया लेकर उनका पिंड छोड़ा था। एक को फंसाती थी, उससे शादी करती थी, उससे पैसा वसूलती थी, फिर दूसरे को, और तीनों को फेसबुक पे फंसाया है। फेसबुक पे माने Social media पे। तो आज जो है उनकी गिरफ्तारी हुई है और आज उनको गिरफ्तार करके जेल भेजा गया। तो बात यह था कि Social media कुछ ज्यादा ही स्ट्रांग होता जा रहा है, Social media का प्रभाव समाज में बढ़ता जा रहा है। और हम तो पिछले 10 साल से, जब अभी Social media का प्रादुर्भाव नया नया हुआ था, हम लोग तो Social media को तब से देख रहे हैं। और Social media पे कैसे लोगों को फंसाया जाता है, कैसे ब्लैकमेलिंग होती है, ऐसे मैंने तो बहुत किस्से देखे हैं। और मतलब वो कहते हैं ना हनी ट्रैप, मतलब पाकिस्तान में बैठी हुई जासूस फंसा रही हैं। सेना को, अपने अधिकारियों को, अपने जवानों को सख्त निर्देश देना पड़ा कि भैया जरा Social media से दूर रहो तुम लोग, जरा Social media का कम प्रयोग करिए। इस प्रकार से बाकायदा इंस्ट्रक्शन देनी पड़ेगी कि ऐसे ऐसे हनी ट्रैप, ऐसे ऐसे लड़कियां जो हैं लुभा रही हैं अफसरों को, जवानों को, उनसे बच के रहो।
और अब तो डीप फेक का कितना बड़ा एक खतरा पैदा हो गया समाज में, उस पर मोदी जी को कहना पड़ा। और अब तो उस पर बाकायदा ऐसा बताया, आज ही मैं एक अखबार में पढ़ रहा था कि उस पर सरकार बाकायदा बहुत सख्त कानून बनाने जा रही है। यदि आप डीप फेक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके, एआई का इस्तेमाल करके यदि इस प्रकार किसी को ब्लैकमेल करने के लिए, बदनाम करने के लिए, इस प्रकार कुछ करने के लिए अगर आप कोई षड्यंत्र करते हैं और ऐसी कोई वीडियो, फोटोग्राफ या ऐसा कोई भी मटेरियल बनाते हैं, उसको प्रसारित करते हैं, शेयर करते हैं, तो आपके ऊपर अभी 3 साल का शायद अभी प्रारंभिक, अभी जो बातचीत चल रही है उसमें बता रहे हैं कि 3 साल की सजा का अभी जो प्रावधान है इसको और सख्त करने की बातें चल रही है। क्यों? क्योंकि डीप फेक में तो आप किसी का भी चेहरा किसी भी व्यक्ति के शरीर पर चिपका के जो है उसको कुछ का कुछ बना सकते हैं, और एक बार रेपुटेशन अगर खराब हो जाती है तो उसको आप किसको सफाई देते फिरेंगे। इसलिए भैया ये संगीता देवी का एक जो केस था तो मुझे बड़ा क्यूरियस मुझे लगा, हद हो गई यार कि लोगों ने ब्लैकमेलिंग के कैसे कैसे तरीके अपना लिए हैं, और ठीक ठाक अच्छी देखने में इंटेलिजेंट, पढ़ी लिखी, खूबसूरत लड़की है, और देखिए उसका दिमाग कहाँ चल रहा है। वो चाहती तो इज्जत से एक सम्मानजनक आजीविका भी अर्जित करके जीवन यापन कर सकती थी, पर उसने क्रिमिनल होना मंजूर किया। अभी पीछे जो मैंने हरियाणा वाली लड़की का जो केस बताया था, ये पेरेंट्स ने भेजा था एमबीए करने के लिए चंडीगढ़, और वहां पे जो है लिव इन में रहने लगी एक लड़के के साथ, और फिर जो है इसी तरह उस केस में भी इसी तरह Social media और इंस्टाग्राम पे ही लड़का फंसा के उसको अपने आप बुला के उसको किडनैपिंग करके उसके परिवार से 50 लाख रुपए की, फिर वो तो शुद्ध किडनैपिंग थी, यहाँ शादी करके वसूली हो रही है। इसलिए Social media का थोड़ा सा संभाल के प्रयोग कीजिए और चौकन्ने रहिए। पेरेंट्स के लिए अपने बच्चों पे निगाह रखिए। आजकल के युवा कहां से किस चीज से प्रेरणा ले लेगा, क्या सोच रहा है, इतना ज्यादा मटेरियलिस्टिक हो चुका है आज का युवा कि अपने ब्रांड के प्रति जो है और एक नकली दिखावटी जीवन के प्रति जो मतलब उत्कट लालसा पैदा हो रही है, उसके लिए कौन से कौन से काम कर रहे हैं बच्चे। इसलिए अपने बच्चे, खासतौर वो बच्चे जिनको आपने घर से दूर पढ़ने के लिए भेज रखा है, उन पर निगाह रखिए क्या कर रहे हैं, और Social media से बच के रहिए। समझदार आदमी वो होता है जो दूसरों की गलतियों से सीखता है। खुद गलती करके सीखना तो बहुत महंगा होता है। अपने आंख कान खुले रहिए। और इन्हीं ये जो आपके एजुकेशन का मतलब क्या होता है कि अपने अगल बगल के एनवायरनमेंट को ऑब्जर्व करना, उससे कंक्लूजन्स ड्रॉ करना, उससे सीखना, समझना, उसका एनालिसिस करना कि हमारे समाज में क्या क्या हो रहा है और ये मेरे को कैसे प्रभावित करेगा, मुझे इसके दुष्प्रभावों से कैसे बचना है, यही शिक्षा है। अगर आप अपने इर्द गिर्द घटने वाली घटनाओं के प्रति संजीदा नहीं है तो फिर आप गलती करके सीख, कल गलती करेंगे, फंस जाएंगे, डूबेंगे, तब आपको अकल आएगी। दूसरों की गलतियों से सीखिए। इस प्रकार से Social media पे की गई दोस्तियां कितनी खतरनाक हो सकती हैं, ये सीखने की जरूरत है। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। एक छोटी सी वीडियो आज रात को मैंने ये बैठे बैठे बना दी, अभी कल सुबह इसको पोस्ट करूंगा। अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you very much.